हाँ जी बच्चों, अब इसी थ्योरी को हम बिल्कुल डिटेल में एक शेड्यूल के हेल्प से समझते हैं। बच्चे, इस थ्योरी में जैसा कि आपको मैंने अभी समझाया है कि एक कंज्यूमर जब भी किसी कमोडिटी का कंजम्पशन करता है तो वो कैसे डिसाइड करेगा कि वो उस कमोडिटी के कितने यूनिट को कंज्यूम करे। तो आपको ये चीजें क्लियर हो चुकी हैं कि ये सिर्फ उसकी नीड्स पे ही डिपेंड नहीं करता है, ये उस कमोडिटी के प्राइस पर भी डिपेंड करता है। क्लियर है बच्चे? इसीलिए जब हम एज अ कंज्यूमर हमेशा हमारे एफर्ट्स, हमेशा हमारी कोशिश यही रहती है कि मनी फॉर द वैल्यू हम ले पाए, मतलब कि जो हम खर्च कर रहे हैं, जो हम पेमेंट कर रहे हैं, उतना तो एटलीस्ट सामने से हम रिकवर करें, तभी हम उसका कंजम्पशन करते हैं। अगर हमें ये रियलाइज होता है कि यार मैं जो पे कर रहा हूं उतना सामने से इसकी रिकवरी नहीं हो पाएगी, भले ही मुझे इसकी नीड है बट मुझे पेमेंट ज्यादा लग रही है उसकी रिकवरी से, तो उस सिचुएशन में हम इसको परचेज करने का डिसीजन नहीं लेते हैं। और जब हमें लगता है कि मैं जितना पे कर रहा हूं सामने उससे ज्यादा मुझे यहां पर रिकवरी मिल रही है, मेरे पेमेंट से ज्यादा का मुझे वैल्यू मिल रहा है सामने से, तो हम हंसी हंसी खुशी खुशी आगे उस यूनिट का कंजम्पशन करने के लिए हम रेडी रहते हैं। इसलिए बच्चे ये चीज देखने को मिलती है कि जब ट्वेंटी रुपीज प्राइस आइसक्रीम का था तो आपने क्या करा, एक आइसक्रीम कंज्यूम किया, आपका ये सेटिस्फेक्शन लेवल था। मैं आप दूसरी आइसक्रीम क्यों नहीं कंज्यूम कर रहे हो जब आइसक्रीम सेम है, जबकि पहले भी तो बीस रुपए का था तो पहले तो कंज्यूम करा, बट सेकंड आइसक्रीम क्यों नहीं कंज्यूम कर रहे हो? क्योंकि बच्चे because of law of diminishing marginal utility आप किसी भी यूनिट का कंजम्पशन कंटिन्यूअसली करते हो तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है, क्योंकि आपका सेटिस्फेक्शन लेवल आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है। और जैसे ही आप फर्स्ट आइसक्रीम को कंज्यूम कर लेते हैं तो आपकी नीड्स पहले से कम रहती है, इसलिए अब आप पे तो इतना ही करेंगे लेकिन सेकंड आइसक्रीम से आपको सेटिस्फेक्शन लेवल जरूर मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, बट आपके पेमेंट के कंपेरेटिवली पहले तो इतना मिला, अब सेकंड पे सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो जाएगा। तो पेमेंट और अपने सेटिस्फेक्शन लेवल के बीच कंपेयर करोगे अगर आप, तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल तो रहा है, आप एंजॉय करते रहे हो, बट आपका मनी फॉर द वैल्यू नहीं लग रहा है, ये जो पेमेंट कर रहे हो उससे कम मिल रहा है। तो इस सिचुएशन में आपका मन होते हुए भी आप ड्रॉप कर देंगे, आप इसका परचेस करने का डिसीजन नहीं लोगे। लेकिन जैसे ही प्राइस अगर टू रुपीज हो आइसक्रीम का तो सेटिस्फेक्शन लेवल ये रहा, देन सेकंड आइसक्रीम से सेटिस्फेक्शन लेवल कम होगा, मैं मानता हूं, लेकिन जब मनी फॉर द वैल्यू है जो आप पे कर रहे हो टू रुपीज, इससे ज्यादा ही तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है। इसलिए बच्चे सेकंड आइसक्रीम पर आप जो है कंजम्पशन करेंगे, आपका satisfaction level because of law of diminishing marginal utility यहां पर भी एप्लीकेबल है, यहां भी सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो गया, बट कंपेयर करें प्राइस से तो ज्यादा ही है, मनी फॉर द वैल्यू है, परचेज करेंगे। थर्ड भी परचेज करेंगे एंड फोर्थ भी परचेज करेंगे। फोर्थ कंजम्पशन करने के बाद अब आगे आप एक टाइम आएगा आप रुक जाओगे। अब क्यों रुक गया, अभी भी तो दो रुपए का प्राइस है, आइसक्रीम वही है, क्योंकि धीरे धीरे कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते करते आपका सेटिस्फेक्शन लेवल इतना लो हो चुका है, अगर अब आप कंजम्पशन करेंगे तो और कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। अब तो दो रुपए से भी कम मिलेगा, अब आपको दो रुपए ज्यादा लगने लग जाएँगे। पहले दो रुपए कम लग रहे थे आपको क्योंकि आपको उससे रिकवरी ज्यादा मिल रही थी, पर बाद में आपको दो रुपए ज्यादा लगने लगे क्योंकि अब आपको because of law of diminishing marginal utility आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो गया। तो अब आपका जो है न-, दो रुपए ज्यादा लग रहे हैं, आप स्टॉप कर देंगे। तो बेसिकली आप कंजम्पशन करते चले आ गए। तो बेसिकली कंज्यूमर कहां तक कंजम्पशन करता है, जब वो प्राइस को पे करता है और उससे ज्यादा अगर उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो वो कंजम्पशन कंटिन्यूअसली कंटिन्यू रखेगा। जब प्राइस के इक्वल उसका सेटिस्फेक्शन लेवल आता है तो वो स्टॉप कर देगा, क्योंकि वो समझ जाता है इसके बाद प्राइस तो यही पे करना है मुझे, लेकिन सेटिस्फेक्शन लेवल उससे कम हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया? क्लियर है बच्चे? तो एक कंज्यूमर थ्योरी में हमने इस चीज को पढ़ते हुए हम आगे अब कंटिन्यू कर रहे हैं। थ्योरी में अभी तक क्या चीज आपके माइंड सेट किया है मैंने, ये कि कंज्यूमर जितना पे करता है उतने के इक्वल अगर सेटिस्फेक्शन लेवल मिल जाए तो वहां पर वो स्टॉप कर देता है, बस अब मैं इसके इतने यूनिट को कंज्यूम करूंगा। कंज्यूमर एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाता है। क्लियर है? क्योंकि वो स्टॉप कर देता है अब आगे कंजम्पशन को करना। क्लियर है बच्चे? तो consumer equilibrium in the case of single commodity को हमने थियोरेटिकल समझा, जरा इसको हम एक शेड्यूल के अकॉर्डिंग समझते हैं, न्यूमेरिकली फॉर्म में समझते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ, ये आपका फाइव मार्क्स का तो एग्जाम में इसका इंपॉर्टेंस है ही, बट इस कॉन्सेप्ट पे थ्री मार्क्स के भी कई बार न्यूमेरिकल बन जाते हैं। तो आइए शेड्यूल को अच्छे से बड़े एंजॉय करके इसको समझते हैं। एक बच्चे मैंने आपके कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए एक शेड्यूल लिया है जिससे कि इसी थ्योरी को अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन करूं। बच्चे क्या है इसमें, सबसे पहले यूनिट्स ऑफ एक्स, कोई एक पर्टिकुलर कमोडिटी का आप कंजम्पशन कर रहे हैं, लेट कर लीजिए आप आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हैं, क्लियर है? तो आप आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हैं तो ये उसकी यूनिट्स है कि first ice cream, second ice cream, third ice cream, fourth ice cream, fifth ice cream and six ice cream. Clear है? अब अब बच्चे अगर आप किसी भी कमोडिटी को परचेज करोगे तो उसकी अपनी एक प्राइस भी होगी। तो आइसक्रीम की प्राइस, ये एक्स कमोडिटी जिसको मैं आइसक्रीम बोल सकता हूं या कुछ भी बोल सकते हैं आप, इसकी प्राइस क्या है? इसकी प्राइस बच्चे टेन रुपीज है। तो ten rupees, ten rupees, ten rupees. अब आपको तो पता ही है बच्चे कि आपका, आपको नेक्स्ट आइसक्रीम से भले ही लास्ट के कंपेरेटिवली कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा हो, तो ऐसा तो आप नहीं कह सकते कि आप जो है आइसक्रीम के रेट कम कर लीजिए क्योंकि मुझे कम मजा आ रहा है। नहीं ना, वो तो आपका रेट फिक्स रहेगा, रेट उतना ही रहेगा। अगर आपको उससे कम मजा आ रहा है तो वो फिर आपको फ्री में नहीं मिलने लग जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं ना? तो इसलिए फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम करोगे तो वो भी दस रुपए का, सेकंड से भले ही कम मजा आए आपको, मैं मानता हूं, लेकिन वो भी आपको दस रुपए का ही रहेगा। एंड थर्ड आइसक्रीम से भी आपको दस रुपए का रहेगा। और बच्चे इसी तरीके से फोर्थ आइसक्रीम भी आपका 10 का रहेगा और फिफ्थ आइसक्रीम भी 10 रुपीज एंड सिक्स आइसक्रीम भी 10 रुपीज। तो प्राइस तो कांस्टेंट रहने वाला है आपका। अब बच्चे बात करते हैं हर एक सिंगल आइसक्रीम आपको कितना सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, इसकी बात करते हैं। तो फर्स्ट आइसक्रीम आपको 20 यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है in the terms of utils, क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल को हम किसमें एक्सप्रेस करते हैं, किस यूनिट में एक्सप्रेस करते हैं, यूटिल्स में, इसलिए लिखा है मार्जिनल यूटिलिटी। इसको आप बोल सकते हो satisfaction level from each single last unit, और भी किसमें, यूटिल्स में। तो फर्स्ट आइसक्रीम का कंजम्पशन करने के बाद आपको काफी अच्छा लगा क्योंकि आपकी नीड भी काफी अच्छे लेवल की थी, तो आपको 20 यूटिल्स मिला। अब बच्चे सेकंड आइसक्रीम का आप कंजम्पशन कर रहे हैं, तो सेकंड आइसक्रीम के कंजम्पशन से आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो आपको 16 यूटिल्स मिला, 16, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन अगर आप कंटिन्यूअसली करते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है। क्यों कम हो जाता है? क्योंकि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है, और जैसे ही हम एक यूनिट का कंजम्पशन करते हैं तो हमारी नीड्स का कुछ पार्ट फुलफिल हो जाता है। क्लियर है? और सेकंड टाइम पे उतनी नीड्स नहीं रह जाती है, तो same quality, same consumer, same price होने के बाद भी हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है। तो इसलिए आपको यहाँ पे पता लग रहा है कि सेकंड आइसक्रीम से आपका satisfaction level last ice cream के कंपेरेटिवली कम है, 16 यूटिल्स है। थर्ड आइसक्रीम कंजम्पशन करोगे तो दो आइसक्रीम कंजम्पशन करने के बाद आपकी नीड्स और फुलफिल हो चुकी है, अब आपकी नीड्स पहले से और कम रह गई है, इसलिए थर्ड आइसक्रीम आपको और कम सेटिस्फेक्शन लेवल देगी, 10 यूटिल्स। एंड फोर आइसक्रीम आपको और कम देगी, 4 यूटिल्स। और इसी तरीके से एक टाइम ऐसा आ जाएगा जब आपकी नीड्स पूरी तरीके से फुलफिल हो जाएगी, आपको ले, आइसक्रीम को लेकर के कोई नीड्स उस टाइम पे नहीं रहेगी, तो आप उस आइसक्रीम का कंजम्पशन करें तो उसकी पेमेंट तो उतनी ही करनी पड़ेगी, पर आपको उससे कुछ मजा नहीं आएगा, जीरो यूटिल। और इसके बाद भी अगर आपने कंजम्पशन करा तो आपकी हेल्थ पर इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। जो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल है, जो मार्जिनल यूटिलिटी है, वो डिसयूटिलिटी में आपका कन्वर्ट हो सकता है, इसलिए वो माइनस में रिप्रेजेंट करा कि इसके बाद आप कंजम्पशन करने की कोशिश मत कीजिएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? कोई डाउट? अब बच्चे, अब आप यहां देखें तो यहां पर आपके पास में एक है marginal utility in terms of rupees. अब सबसे पहले बच्चे यहां पर हमें कंपेयर करना है कि मैं पे क्या कर रहा हूं और मैं रिकवर कितना कर रहा हूँ। जब तक इन दोनों में कंपेयर नहीं करेंगे तब तक हम ये डिसीजन नहीं ले पाएँगे कि कहाँ पर मेरे लिए बेनिफिशियल है और कहाँ पर मुझे रुकना चाहिए और कहाँ पर मेरे लिए नुकसान है। तो कंपेयर करना बड़ा जरूरी है अपनी पेमेंट में और जो सेटिस्फेक्शन लेवल में। लेकिन बच्चों जरा मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, जरा मेरे सवाल का आप जवाब दे दीजिए। अब मेरा क्वेश्चन ये है, जरा बताइए टू केजी ज्यादा होता है या टू आवर ज्यादा होता है, दो किलोग्राम ज्यादा होता है या दो घंटे ज्यादा होते हैं? आप कहेंगे सर इसमें तो कंपैरिजन पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि टू केजी अलग है यूनिट, वो केजी है और टू आवर एक टाइम है, एक वेट है और एक टाइम है, इनके बीच में तो कोई कंपैरिजन है ही नहीं, कोई कंपैरिजन बन ही नहीं सकता, तो हम कैसे बता दें कि ज्यादा है या कोई कम है। बिल्कुल करेक्ट आपने रिप्लाई करा है। ऐसे ही बच्चे जरा अब आप बता दो मुझे कि जो हम पे कर रहे हैं वो क्या पे कर रहे हैं? रुपीस, रुपया पे कर रहे हैं, रुपया। और मिल क्या रहा है हमें? यूटिल्स, सेटिस्फेक्शन लेवल यूटिल्स। तो जो मैं पे कर रहा हूं रुपीस, जो मुझे मिल रहा है यूटिल्स, तो मैं कैसे कंपेयर करूं कि मेरे पैसे के इक्वल सेटिस्फेक्शन लेवल है या नहीं है, मनी फॉर द वैल्यू है या नहीं है, क्योंकि वो एक अलग यूनिट है यूटिल्स और ये एक अलग यूनिट है रुपीस, तो कैसे कंपेयर करेंगे जरा ये बताएँ। अब गोल्ड है और एक रुपया है, दोनों के बीच में कंपेयर कैसे करेंगे? तो आप गोल्ड को रुपीस के फॉर्म में कन्वर्ट करोगे कि अगर इतना गोल्ड है तो ये इतने रुपए का हुआ और ये इतने रुपए है, तो कंपेयर कर पाओगे जी इनमें ज्यादा वैल्यू किसकी है। तो यहाँ पर एक नीड आपके लिए आ चुकी है, एक रिक्वायरमेंट डेवलप हो चुकी है, वो क्या कि आप पे तो रुपीस कर रहे हो, रिकवर यूटिल्स कर रहे हो, इस यूटिल्स को आप रुपीस में कन्वर्ट कर दो, ऐसे यूटिल्स को आप रुपीस में कन्वर्ट कर दो। कैसे कन्वर्ट करेंगे? आइए सबसे पहले बच्चे चलिए मैं एक बात बोलूं आपसे, कोई भी एक आपके पास में मेटल है, फॉर एग्जांपल सुनिएगा, कोई एक मेटल है आपके पास में, टेन रुपीज केजी है वो मेटल मार्केट में, टेन रुपीज का वन केजी, उस मेटल के वन यूनिट का रेट बता रहा हूं मैं, वन केजी टेन रुपीज का है। आपके पास में एट केजी मेटल है, वो eight KG, one KG ten rupees का है, एट केजी है। तो बताओ आप कितनी वैल्यू लेके, आप क्या वर्थ रेट लेके घूम रहे हो? आप बोलेंगे एट्टी रुपीज, अस्सी रुपए। तो आपने क्या करा, उसको मनी के फॉर्म में आपने उसको ट्रांसफर कर दिया है ना, एट्टी रुपीज की चीजें आपके पास में है। ऐसे ही बच्चे यहाँ पर हमें यूटिल्स के बारे में नहीं पता कि यूटिल्स के मनी में क्या वैल्यू है। ये मैं लेट कर लेता हूँ यहाँ पर कि जो यूटिल्स है ना, मान लीजिए कि अगर आपके पास में एक यूटिल है ना, एक यूटिल है तो समझ जाइए आप एक रुपए के संपत्ति है आपके पास में।
मेरी बात समझ रहे हैं? अगर आपके पास में एक यूटिल्स है, कोई अगर एक यूटिल्स लेके घूमेगा ना ऐसे करके कि मेरे पास एक यूटिल्स है, तो मैं कहूँगा अच्छा एक रुपए के मालिक है, क्योंकि एक यूटिल का दाम क्या हुआ, एक रुपए। ये मेरी अजम्पशन थी, ये मैंने आपको समझाने के लिए मान लिया कि यूटिल्स को एक यूटिल का मतलब एक रुपए का मालिक हो गए आप। पाँच यूटिल है आपके पास में, अच्छा पाँच रुपए की चीज है आपके पास में। जैसे होता है ना आज के टाइम पे किसी पे एक तोला सोना हो, अच्छा फिफ्टी फाइव थाउजेंड, पचपन हजार रुपए की चीज है। ऐसे ही यूटिल, एक यूटिल एक रुपए का, ये मेरी अजम्पशन है। तो बच्चे एक रुपए में, वन रुपीस में, फिर से ध्यान सुनिएगा, एक रुपए में, वन रुपीस में जितने भी यूटिल्स, जितना भी सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलता है ना, उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम marginal utility in the terms of money कहते हैं। मतलब सेटिस्फेक्शन लेवल रुपया में, सेटिस्फेक्शन लेवल रुपीस में। क्लियर है? तो एक रुपए में जो भी यूटिल्स आपको मिले, जितना भी सेटिस्फेक्शन लेवल मिले एक रुपए में, तो वो सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो गया आपका, रुपए में उसको हम एक्सप्रेस करते हैं। Marginal utility in the terms of money. समझ में आया आपको? क्लियर है? अब एग्जाम्पल लेते हैं जरा, आप एक एग्जाम्पल से आप अच्छे से जरा समझने की आप कोशिश करेंगे यहाँ पर, ठीक है बच्चे? बच्चे बताइए आप marginal utility in the terms of money कैसे कैलकुलेट करते हैं, जरा मुझे बताएँ आप। मैंने बीस रुपए खर्च करे, बीस रुपए खर्च कर डाले, एक आइसक्रीम कंज्यूम किया और मैंने कहा सौ यूटिल मिला मुझे, सौ यूटिल मिला मुझे, कितने में, कितने में, बीस रुपए में, कितने में, बीस रुपए में सौ यूटिल मिला। तो मुझे पता करना है एक रुपया में कितने यूटिल मिल रहा है, मतलब एम यू एम। तो आप क्या करेंगे बेसिकली, आप जरा बताएँ आप क्या करने वाले हैं। आप बेसिकली क्या करेंगे, आप यही करेंगे कि सौ यूटिल मिला, वो भी कितने रुपए में, बीस रुपए पे करा तब मिला, तो एक रुपए में कितने यूटिल मिल रहा है, फाइव यूटिल, कितने में, वन रुपीज में। तो ये क्या हो गया आपका marginal utility in the terms of money, एक रुपए में कितने यूटिल्स मिल रहा है। तो ये सौ क्या था, सौ था marginal utility in the terms of utils, utils में सेटिस्फेक्शन लेवल। तो marginal utility in utils divided by marginal utility of one rupees. Clear है? तो क्या जाता है आपका एमयू आपका express in terms of money. Clear है बच्चे? तो आपके पास में marginal utility in the terms of money कैसे आता है आपका, तो marginal utility in the terms of money कैसे आएगा आपका, एमयूएम। क्लियर है बच्चे? तो एमयूएम समझ में आया आपको, MUX divided by MUX divided by price of X, क्योंकि आपका एमयू एक्स, ये जो 100 था ना ये, और प्राइस क्या था इसका 20 रुपीज, तो एम यू एम मतलब एक रुपए में कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। तो आप क्या करेंगे, M U X upon P X, M U X upon P X, तो क्या आ जाएगा आपका एम यू एम आ जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? तो ये आपके पास में marginal utility in the terms of money का आपका स्ट्रक्चर है। तो कई बार आ जाता है कि एक रुपए में 1 मार्क्स में एक क्वेश्चन आ जाते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन 1 मार्क्स में आ जाते हैं कि marginal utility in the terms of money का फॉर्मूला क्या है। एक रुपए में तो कितना मिल रहा है सेटिस्फेक्शन लेवल, कितने रुपए में मिल रहा है, डिवाइड कर दो जी, एक रुपए में इतना मिल रहा है, एम यू एम का फॉर्मूला बन गया, एम यू एक्स इतना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है यूटिल्स में एक्स से, इतने रुपए पे कर रहे थे जी, प्राइस ऑफ एक्स डिवाइड करा जी, एक रुपए में इतना मिल रहा भैया सेटिस्फेक्शन लेवल, तो एम यू एम आ गया। तो एम यू एम का स्ट्रक्चर ये है। क्लियर है बच्चे? तो अब आपको एक बात क्लियर हो चुकी है कि हमें जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है उसको मनी में कन्वर्ट करने से पहले ये तो पता हो कि आपके पास में एक रुपए में कितने यूटिल्स है। मेरी बात समझ में आया आपको? क्लियर है? एक रुपए में कितने यूटिल्स है। अब आप यहां पर देखें तो आपके पास में प्राइस हो गया। अब मैंने क्या बताया था आपके लिए चैलेंज क्या है? आपके लिए चैलेंज है कंपेयर करना, क्योंकि आप पे तो रुपीस कर रहे हो और ले यूटिल्स रहे हो, तो कैसे कंपेयर करोगे कि मनी फॉर द वैल्यू है या नहीं है, ज्यादा है या कम है या इक्वल है, कैसे कंपेयर करेंगे? तो हम यहां पर क्या करते हैं, जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला ना हमें यूटिल्स में, इसको हम मनी में ही कन्वर्ट कर देते हैं। अब आप देखिए आपको 20 यूटिल मिला और कन-, आप 20 यूटिल मिला आपको, और आपको पता है कि एक यूटिल का दाम एक रुपए हुआ, तो 20 यूटिल आपको मिला, 20 यूटिल, एक यूटिल मतलब एक रुपए, तो 20 यूटिल तो कितने रुपए हुआ, 20 रुपए का मजा आया। तो अब आपका मजा ये किसमें आ गया, आपका मजा किसमें आ रहा है, ये आपका रुपीस में आ गया, क्योंकि 20 यूटिल मिल रहा है और एक रुपए में एक यूटिल है। क्लियर है? एक रुपए में एक यूटिल, तो 20 यूटिल मतलब 20 रुपए, 20 रुपए का मजा आया 20 यूटिल, तो आपको 20 रुपए का आपको यहां पर क्या आया, 20 रुपए का आपको यहां पर बच्चे एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है और 20 रुपए का आपको यहां पर मजा आया है। ये बात समझ में आई या नहीं आई आपको, अब ये बताइए, क्लियर है? तो अब ये भी 20 था, ये भी 20 था, फर्क क्या पड़ गया, ये यूटिल्स था, अब मैं इसको मनी में एक्सप्रेस कर पा रहा हूं इजिली। यहां पे मैंने एक रुपए में एक लिया ना, इसलिए इसमें फर्क नजर नहीं आ रहा है, मेरे प-, इसलिए आसान हो गया थोड़ा ये। क्लियर है? तो बच्चे marginal utility in the terms of rupees मतलब कि मनी में कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं हम, तो कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं मनी में? मार्जिनल यूटिलिटी जो ये था इसको एक्सप्रेस हमने मनी में कैसे करा, जो मार्जिनल यूटिलिटी हमें मिला है 20 मिला है, और मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ 1 रुपीज या फिर आप इसको बोल सकते हो एम और एम, तो 20 यूटिल्स मिला हमें और इसको अगर हमने डिवाइड कर दिया कि एम यू एम से कि एक रुपए में कितना यूटिल मिल रहा है, उससे डिवाइड कर दिया तो जी 20 रुपए 20 यूटिल मिला एक यूटिल से डिवाइड करा, इसका दाम एक रुपए होता है, तो हमारा क्या है बीस यूटिल। तो इसको ऐसे हम कर सकते हैं। मेरी बात समझ में आई नहीं है आपको? क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को? अगर चलिए चलिए मेरी बात समझिएगा, पहले मेरी बात समझिए जरा। यहां पर अगर एक रुपए में चार यूटिल होते, फॉर एग्जाम्पल समझिए जरा, एक रुपए में चार यूटिल होते, चार यूटिल का मतलब एक रुपए, चार यूटिल का मतलब एक रुपए। मैं क्या कह रहा हूं, चार यूटिल का मतलब बच्चे क्या, चार यूटिल का मतलब एक रुपए, ठीक है। तो एमयूएम क्या हो गया, एमयूएम क्या हो गया, marginal utility in the terms of money क्या हो जाती है आपके, आपकी फोर हो जाती है, क्योंकि एक रुपए में जितने यूटिल्स मिलते हैं उस यूटिल को हम क्या बोलते हैं, एमयूएम। या मार्जिनल यूटिलिटी इन वन रुपीज का हो जाती है, फोर हो जाती है। तो बीस यूटिल मिलने का मतलब कितने रुपए का, क्योंकि एक रुपए में चार यूटिल, तो बीस यूटिल मिलने का मतलब कितने रुपए का मजा आया, पांच रुपए का। एक रुपए में चार यूटिल और बीस यूटिल मिला है तो चार चार के पांच ग्रुप, मतलब कि हर एक ग्रुप एक रुपए का, तो पांच, तो पांच रुपए का मजा आया। तो यहां पे डिवाइड किससे कर देता मैं फिर, चार से। तो एमयूएम, तो आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है उसको आप एमयूएम से डिवाइड कर देंगे तो मनी में आ जाता है वो सेटिस्फेक्शन लेवल मनी में क्या है। खैर यहां पर आपके पास में क्या है, यहां पर आपके पास में क्या है, यहां पर बेटा आपके पास में एक रुपए में एक यूटिल है। तो marginal utility in the terms of money मतलब marginal utility in one rupees is one utils. एक रुपए में क्योंकि एक यूटिल्स आ रहा है तो marginal utility in the terms of money, marginal utility in one rupees is one utils. तो twenty utils divided by marginal utility in one rupees, मतलब कि utils in the terms of utils, satisfaction level in the terms of utils divided by marginal utility satisfaction level in one rupees equals to satisfaction level in money. Clear है, समझ में आया आपको? तो बीस यूटिल्स मिले थे पहली आइसक्रीम से, एक यूटिल एक रुपए का, तो बीस यूटिल का मतलब कितने रुपए, एक रुपए में एक यूटिल, बीस यूटिल मिले तो कितने रुपए, बीस रुपए का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है। अब मुझे जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है ना, जो पहले यूटिल्स में था उसको मैंने किस में एक्सप्रेस कर दिया, उसको मैंने मनी में एक्सप्रेस कर दिया। क्लियर है? अब ऐसे ही सबके सब आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है, यही बताने जा रहा हूं कि मार्जिनल यूटिलिटी इन यूटिल्स, जो आपको मिला यूटिल्स, और एमयूएम से अगर आप डिवाइड कर देंगे इसको, इसको आप डिवाइडेड बाय अगर एमयूएम से कर देंगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, मतलब मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ वन रुपी से डिवाइड कर देंगे तो मनी में आ जाएगा सेटिस्फेक्शन लेवल। क्लियर है बच्चे? तो एक रुपए में जितने यूटिल्स मिलता है उस यूटिल्स को क्या बोलते हैं, एमयूएम बोलते हैं।
देन थर्ड से आपका 10 यूटिल मिला और एम यू एम क्या है, ये इन, ये यूटिल्स में है, ये आपका एम यू एम है, मतलब कि एक रुपए में इतना यूटिल है। तो 10 यूटिल मिलने का मतलब आपका हो गया 10 रुपए का मजा आया। 4 यूटिल मिलने का मतलब हो गया 4 रुपए का मजा आया। 0 यूटिल मिलने का मतलब कुछ रुपए का मजा ही नहीं आया, और लास्ट में माइनस छह मतलब 6 रुपए का नुकसान हो गया। क्लियर है? अब बच्चे आइए, अब आप कंपेयर कर सकते हैं किसके बीच में, प्राइस जो आप पे कर रहे हैं और जो आप रिकवर कर रहे हैं, इसमें कंपैरिजन अब पॉसिबल है। इसके बीच में अब कंपैरिजन आप कर सकते हैं। क्यों आप कंपेयर कर सकते हैं? क्योंकि दोनों के दोनों किसमें आ गए, मनी में। आइए कंपेयर कर ही लेते हैं जब कर सकते हैं, तो जरा देखते हैं क्या होता है। क्लियर है? तो बच्चे इसमें जरा देखें आप, इसमें क्या होता है आपके पास में। आप पहला स्टार्टिंग में फर्स्ट यूनिट पे खर्च कितने हो गए सर आपके? आप कहेंगे 10 रुपीस। रिकवर कितने रुपए का मजा आया? अब मैं नहीं बोलूं कितने यूटिल का मजा आया, ये बात तो पुरानी हो चुकी है। कितने रुपए का मजा आया? 20 रुपए का मजा आया। अरे वाह, 10 रुपए खर्च करे 20 रुपए का मजा आ गया भाई, सच में ही मजा आ गया। जो खर्च कर रहा ना उससे ज्यादा की रिकवरी ली है एज अ कंज्यूमर, बहुत मजा आ रहा है। देखते हैं डिफरेंस क्या है। 20 खर्च करा, सॉरी 20 रुपए का बेनिफिट, 20 रुपए मिला है, रिकवरी की है, 10 रुपए खर्च करा, 10 रुपए का बेनिफिट हुआ है। मनी फॉर द वैल्यू है, अच्छा है, उससे ज्यादा ही है, क्यों ना कंटिन्यू कंजम्पशन किया जाए। कंजम्पशन को कंटिन्यू करते हैं। आइए, जो पे कर रहे हैं ज्यादा मिल तो रहा है, दिक्कत क्या फिर पेमेंट करने में, फिर कोई ऐतराज नहीं है हमें। अब आप देखें सेकंड आइसक्रीम आप कंज्यूम कर रहे हैं, क्लियर है? अब बच्चे आप सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं, इसके लिए भी पे वही 10 रुपए कर रहे हैं, लेकिन अब मजा थोड़ा सा कम हो जाएगा ना, because of law of diminishing marginal utility और इन टर्म्स ऑफ मनी। जब यूटिल्स कम है तो फिर आपकी रिकवरी भी एक तरह से कह सकता हूं कि आपको कम आएगा। अब आपको 16 रुपए का मजा आ रहा है, लेकिन 16 रुपए का मजा ले लिए 10 रुपए में आपने, तो अभी भी तो बेनिफिशियल है भैया, तो आपके पास में 6 का अभी भी आपको प्रॉफिट हुआ है, 6 रुपए का मनी फॉर द वैल्यू है। तो बच्चे एक बात कंफर्म हो गई कि आपका जब भी satisfaction level in the terms of money मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपके प्राइस से जब भी ज्यादा होता है तो एक कंज्यूमर के लिए तो बहुत फायदे की बात है, मनी फॉर द वैल्यू है, वो तो उसका कंजम्पशन करेगा ही करेगा, मतलब कि कंटिन्यू कंजम्पशन चलेगा क्योंकि उसके लिए वो बेनिफिशियल है। तो ये पॉइंट नंबर 1 था कि हाँ जी बच्चों, तो फिर ये बात यहाँ पर जो है कंफर्म हो चुकी है कि आपका एम यू एक्स मतलब आपका किसी भी कमोडिटी से मिलने वाला satisfaction level in the terms of rupees, वो अगर आपके प्राइस से ग्रेटर हुआ तो आप अपना कंजम्पशन कंटिन्यू रखेंगे। एज अ रैशनल कंज्यूमर आपको अगर बेनिफिट हो रहा है, मनी फॉर द वैल्यू हो रही है, आपको रिकवरी कर रहे हो, पेमेंट ज्यादा अगर आप रिसीव कर रहे हो, तो आप वहाँ पर अपना कंजम्पशन क्यों नहीं कंटिन्यू करोगे, कंजम्पशन कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ तक तो कंजम्पशन कंटिन्यू चलता रहा, लेकिन जब थर्ड आइसक्रीम कंजम्पशन करने जाते हैं तो वहाँ पे भी पहले की तरह दस रुपए ही करते हैं, लेकिन अब आपका दस यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। जब इसको हमने रुपीस में कन्वर्ट कर दिया, मतलब कि आपका जो यूटिल्स में मिला था सेटिस्फेक्शन लेवल, इसको एम यू एम मतलब वन रुपीस से जितने यूटिल मिल रहा है उस यूटिल से डिवाइड कर दिया, तो ये सेटिस्फेक्शन लेवल आपका मनी में एक्सप्रेस हो गया। तो कह सकते हैं कि दस रुपए आपने खर्च किए और दस रुपए का आपको मजा आया। पहले तो ये हो रहा था खर्च ये कर रहे हो मजा ये आ रहा है, बहुत बढ़िया, खर्च ये करा मजा ये आया, बहुत बढ़िया। Because of law of diminishing marginal utility आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम होता चला जाएगा। फिर खर्च दोबारा यही करा बट आपको इतना मजा आया, मतलब अब आप इस स्टेज पे आ चुके हो जो आप पेमेंट कर रहे हो उतने का ही सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है। आप कह सकते हो आप M U X equals to P X, clear है? तो अब आपका बेनिफिट क्या रहा, जीरो, जितना पे करा उतना मिला, मनी फॉर द वैल्यू है। अभी भी आप कंज्यूमर कहेगा बस भाई बस यहीं पर रुक जाता हूँ, बहुत हो गया, इसके आगे खतरनाक सिचुएशन है, क्योंकि पेमेंट तो मेरे से वो उतना ही लेगा, प्राइस तो उतना ही देना पड़ेगा, लेकिन अब मजा भी तो मेरा कम होता चला जा रहा है। अब मजा इससे कम होगा तो पेमेंट इतना ही, मजा कम तो नुकसान है, आगे आगे जाना ही मत, आगे रुक जाओ, ठहर जाओ। तो तीन यूनिट पे ठहर गया। एक कंज्यूमर ने डिसाइड कर लिया कि इस आइसक्रीम की तीन यूनिट का कंजम्पशन करेगा, कब, जबकि उसको प्राइस जो पे कर रहा है पी एक्स और जो उसे सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है आपका एम यू एक्स, जब दोनों इक्वल हो जाते हैं। क्लियर है, समझ में आया आपको? क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को? ये किसी बच्चे को डाउट है तो प्लीज पूछ लीजिए। जब उसको एम यू एक्स जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, जो पे कर रहा है और सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, जब दोनों के दोनों इक्वल हो गया तो इस स्थिति पे प्राइस ऑफ एक्स जो पे करा, एम यू एक्स जो उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिला in the terms of money, वो दोनों को दोनों इक्वल हो गया, तो सोच लिया उसने अब रुक जा, क्योंकि आगे भी प्राइस यही पे करना पड़ेगा, बट ये कम हो जाएगा तो आगे लॉस हो जाएगा। तो एक कंज्यूमर ने आइसक्रीम की थ्री यूनिट्स का कंजम्पशन करा है और थर्ड यूनिट पे वो इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में आ गया, क्योंकि इसके बाद वो और कंजम्पशन नहीं करेगा। अगर वो करता है तो पेमेंट सेम करनी पड़ेगी, प्राइस सेम पे करना पड़ेगा, बट सेटिस्फेक्शन लेवल उससे कम मिलेगा, लॉस हो जाएगा, इसलिए वो आगे कभी जाएगा ही नहीं। तो कंज्यूमर ने डिसाइड कर लिया आइसक्रीम के 3 यूनिट का कंजम्पशन करेगा, थर्ड यूनिट उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा जहां पर प्राइस और उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल दोनों दोनों क्या है, सेम, जितना दे रहा है उतना ले रहा है। क्लियर है? तो एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का केस आ गया, कंज्यूमर ने यहां पर डिसीजन ले लिया मुझे यहां पर स्टॉप होना चाहिए। क्लियर है बच्चे? आप कहेंगे सर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब तो ये होता है मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल, यहां तो जीरो है। बेटा जीरो तो आपका इस पे बेनिफिट हुआ ना, बट देखिए पहले 10 लिया, नेक्स्ट पे 6 लिया, इस पे जीरो, तो टोटल 16 उस बेनिफिट लेके गया नहीं गया, 16 एक्स्ट्रा लेके गया नहीं गया वो टोटल। तीनों की बात करें ना, मैं ये थोड़ी नहीं कर रहा डायरेक्ट वो तीसरी आइसक्रीम कंज्यूम कर रहा है, तीनों आइसक्रीम से बेनिफिट उसको यहां तक मिला, तो उसका यहां पर टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मैक्सिमम है। क्लियर है? समझ में आया आपको? क्योंकि यहां पर देखिए अगर 3 आइसक्रीम कंज्यूम करेगा तो 20, 16, 36 और आपके पास पे ये 10, 46 का मिल चुका है सेटिस्फेक्शन लेवल। इसके बाद कंजम्पशन करेगा। क्लियर है बच्चे? सो मैं आई नहीं आपको। इसके बाद अगर वो कंजम्पशन करेगा, यहां पर अगर आपकी बात करें कंजम्पशन करेगा तो आगे आपके लिए क्या हो जाएगा, ये चीजें उसको पहले के कंपेटिवली कम होगा, उसका यहां पर नुकसान होगा, माइनस का 6 हो जाएगा। क्लियर है? तो यहां तक उसको जो मिला वो आगे उसका माइनस में चला जाएगा, नुकसान होगा, तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल में डिक्लाइन होने लग जाएगा। खैर आप बस इतना ध्यान रखिए, एक कंज्यूमर भैया थर्ड आइसक्रीम से आगे नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि थर्ड आइसक्रीम के बाद पेमेंट वही करनी है उसको, सेटिस्फेक्शन लेवल उसको कम मिलना है। कैसे जरा देख लेते हैं। फोर्थ आइसक्रीम पे 10 रुपए पे कर रहा है, मिल 4 रुपए रहा है, 4 रुपए मिला, 10 रुपए पे करा, 6 रुपए का घाटा हो गया इसको। तो फोर्थ आइसक्रीम, फोर्थ आइसक्रीम वो कंज्यूम करेगा ही नहीं। क्लियर है ना? सो मैं आया ही नहीं आया आपको ये? क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को तो आप प्लीज पूछ लीजिए। तो एक कंज्यूमर ये कैसे डिसाइड करता है कि किसी पर्टिकुलर सिंगल कमोडिटी का कितने यूनिट का उसको कंजम्पशन करना चाहिए? कैसे डिसाइड करता है एक कंज्यूमर? जब उसके द्वारा जो प्राइस पे किया जा रहा है वो और जो उससे सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, जब दोनों इक्वल हो जाता है ना, तब कंज्यूमर डिसाइड कर लेता है यहां स्टॉप हो जाओ, क्योंकि अब पे भी इतना ही होगा बट सेटिस्फेक्शन लेवल इसके बाद कम होगा, वो लॉस की सिचुएशन है, वहां कंज्यूमर कभी नहीं जाएगा क्योंकि मनी फॉर द वैल्यू नहीं है। तो क्या कंडीशन हो गया आपका? ये कंडीशन जितना, क्योंकि जब ज्यादा है आपका ये MUX, जब आपका बच्चे ज्यादा है इस सिचुएशन में तो वो तो कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करेगा। इस सिचुएशन में आ जाता है, क्लियर है ना, जब आपका MUX कम है, प्राइस ज्यादा है, मतलब मजा कम आ रहा है, पेमेंट ज्यादा है, तो यहां पर कंजम्पशन कम करेगा, कंजम्पशन डिक्रीज करेगा वो। क्यों? क्योंकि भाई साहब जितना कंजम्पशन कर चुका है, क्योंकि बिल्कुल लो सेटिस्फेक्शन लेवल हो गया है और पेमेंट ज्यादा है तो उसको कम कंजम्पशन करना चाहिए जिससे कि उसका सेटिस्फेक्शन लेवल का हाई लेवल बना रहे। तो यहाँ पर ज्यादा कंजम्पशन, यहाँ पर कम कंजम्पशन। स्टेबिलिटी कहाँ आएगी, स्टॉप कहाँ करेगा? जब वो प्राइस पे कर रहा है और उससे जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, दोनों दोनों क्या हो आपके इक्वल हो। जब वो प्राइस पे कर रहा है और उससे जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है दोनों के दोनों इक्वल हो, तब कंज्यूमर कहाँ पर आएगा, सेटिस्फेक्शन लेवल पे आएगा। यही सारी चीजें अभी हम थ्योरी में भी पढ़ेंगे, लेकिन आप शेड्यूल में आपको समझ में आ गया है। अब इसमें एक तो ये समझ में आ गया आपका कंडीशन कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का। ये क्या कहता है, M U X upon M U M, मतलब कि मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्लियर है इन द टर्म्स ऑफ, और मनी से जब आप डिवाइड कर देते हैं और प्राइस के इक्वल होना चाहिए। जैसे कि सेटिस्फेक्शन लेवल इक्विलिब्रियम पॉइंट पे, इक्विलिब्रियम एट, जैसे कि M, M U X क्या है आपका 10, थर्ड पॉइंट पे M U X third 10, clear है। और एम यू एम क्या है, एम यू एम ये है दिस एम यू एम, एक रुपया कितना मिल रहा है एक, और प्राइस क्या है 10। ये जब इक्वल हो तो कंज्यूमर क्या होता है, सेटिस्फेक्शन लेवल होता है, मतलब कि जितने रुपए पे कर रहा है उतने रुपए का मजा आ रहा है, सेटिस्फेक्शन लेवल है। इसलिए इसको हम ऐसे एक्सप्रेस करते हैं, जी हमें तो ये यूटिल से मिला था, एम यू एम से डिवाइड कर देंगे, जी रुपए में इतना मजा आया और जी इतना रुपए पे करा, दोनों बराबर होगा तो हाँ जी यहां रुक जाएंगे, इसके आगे नहीं जाएंगे। तो कंज्यूमर यहां पर इक्विलिब्रियम के पॉइंट पर आ जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? कोई डाउट किसी बच्चे को? एक ये भी इसको कह सकते हैं आप, एम यू एक्स कितना मिला आपको 10, प्राइस क्या है 10, और एम यू एम क्या है आपके पास में 1, तो आपका ये भी इक्वल होगा तब भी कंज्यूमर, क्योंकि ये इसी से बन गया ना आपको, ये पी एक्स यहां आ गया और ये आपका इधर आ गया, तो आपको वो अलग-अलग तरीके से करके आपको दिखा देते हैं। मेरी बात आपको उम्मीद है अच्छे से समझ में आ गई होगी। क्लियर है? तो एक कंज्यूमर कितने यूनिट को बाय करेगा तो वो डिपेंड करता है उसके सेटिस्फेक्शन लेवल के साथ साथ उसके प्राइस पर भी। तो जब तक उसको उसके प्राइस से ज्यादा मिलेगा कंजम्पशन कंटिन्यू करेगा, प्राइस से कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा अगर उसको नुकसान लॉस के केस में, तो अपने कंजम्पशन को वो डिक्रीज करेगा, जिससे कि उसका सेटिस्फेक्शन लेवल हायर बना रहे, प्राइस के लेवल पर आए। और स्टॉप कब करेगा, जब उसका पे जो कर रहा है, जो प्राइस पे कर रहा है, उतने रुपए का सेटिस्फेक्शन लेवल अगर उसको सामने से मिल रहा हो तो वो समझ जाएगा इसके आगे अगर वो जाता है तो पेमेंट सेम रहेगा, but because of law of diminishing marginal utility satisfaction level पहले से कम हो जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? कोई डाउट? आगे बढ़े फिर। तो यहां पर आपका थर्ड यूनिट पे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आपका आ गया। अब आइए बच्चे, अब हम यहां पर चलते हैं डायग्राम पे।
क्लियर है बच्चे? ये किसी बच्चे को कोई डाउट है तो आप प्लीज अपने डाउट्स को आप पूछ लीजिए, और किसी बच्चे को डाउट्स, डाउट है तो क्लियर है। अब इसका डायग्राम कैसे बनेगा, जरा बच्चा ये कह रहा है कि बच्चे आपने कहा कि सर जरा इसका डायग्राम भी बता दीजिए, डायग्राम कैसे बनेगा। तो मैंने आपको पीडीएफ अवेलेबल करवा रखा है, क्लियर है, उस पर डायग्राम बना हुआ है, लेकिन यहां पर मैं एक छोटा सा डायग्राम बना देता हूं, बट अच्छा प्रॉपर साइज में डायग्राम आपके पीडीएफ में अवेलेबल है। मैं एक छोटा सा डायग्राम बना रहा हूं, इसके लिए बच्चे स्पेस के अकॉर्डिंग मैं यहां पर डायग्राम के लिए स्पेस ले लेता हूं, ठीक है। तो ये एक आपका ग्राफ है जो कि आप अपने टेंथ क्लासेस में आप ग्राफ पेपर पे बनाते आए हैं, यहां फ्री हैंड बनाना है आपने। ये आपका ग्राफ का वाई एक्सिस है, ये आपका ओ एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है। और यहां पर आपका मैं दोनों चीज रिप्रेजेंट कर रहा हूं, एक तो आपका एम यू एक्स और एक मैं आपका प्राइस भी रिप्रेजेंट कर रहा हूं, दोनों चीजें कर रहा हूं बच्चे। प्राइस ऑफ एक्स, प्राइस तो बच्चे कांस्टेंट है, प्राइस तो कांस्टेंट है, पी एक्स तो कांस्टेंट है, क्योंकि आप चाहे मत खरीदो उससे, वो फ्री में नहीं देगा, प्राइस उसका उतना ही रहेगा। ज्यादा खरीदो तो अगर आप जीरो खरीदेंगे तब भी ये प्राइस, ये खरीदेंगे तब भी ये प्राइस, ये खरीदेंगे तब भी ये प्राइस, तो प्राइस का लेवल तो ये बना रहेगा। और एमयू आपका मार्जिन यूटिलिटी का डायग्राम मैंने बताया कैसे बनता है आपका, कंटिन्यूसली फॉल होता है, टच नहीं करता। तो M U X in the terms of money, M U X का डायग्राम, क्योंकि आप देख सकते हैं अपने M U in the terms of money को, इन द रुपीज को कंटिन्यूसली डिक्रीज कर रहा है और एक टाइम पर आकर के आपका नेगेटिव भी हो गया, एक टाइम पर आकर के आपका नेगेटिव भी हो गया, तो ये कंटिन्यूसली डिक्रीज होगा। अब सेटिस्फेक्शन लेवल कहां हुआ, जहां पर आपका उस यूनिट पे, जिस यूनिट पे आपका प्राइस और उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल इक्वल है। तो देखें जरा इस पॉइंट को जरा आप ऑब्जर्व करें, इस पॉइंट को यहां पर आप देखें, इस यूनिट पे क्यू पे, इस पे आपका प्राइस क्या है दिस, इस पे आपका एम यू एक्स भी क्या है दिस, तो आपका इस यूनिट पे दोनों के दोनों क्या है लेवल आपका, ये आपका वाई लेवल बताता है, लेवल बताता है आपका कितने का। तो आपका इस ओ क्यू पर अगर आप देखें तो आपका प्राइस क्या है ओपी, और आपका सेटिस्फेक्शन लेवल का लेवल क्या है, ये आपका प्राइस कर्व को टच करके यहां पर आओगे तो प्राइस को रिप्रेजेंट करेगा, प्राइस के लेवल को रिप्रेजेंट करेगा। और अगर आप एम यू एक्स को अगर आप टच करके वाई एक्सिस पे आओगे तो वो एम यू एक्स का लेवल बताएगा। तो ओ क्यू पे आपका प्राइस का लेवल भी यही है और ओ क्यू क्वांटिटी पे आपका एम यू एक्स का भी लेवल यही है। मतलब कि ओ क्यू क्वांटिटी पर आप जितना पे कर रहे हैं उतना ही सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है। तो ओ क्यू लेवल पर आप स्टॉप कर देंगे, आपका कंज्यूमर क्या हो जाएगा, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के स्टेज पर आ जाएगा। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को तो आप प्लीज डाउट्स को आप अच्छे से पूछ लीजिए। किसी बच्चे को डाउट है तो आप डाउट को प्लीज पूछें।
क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को? हाँ जी बच्चों, अब आइए इसकी थ्योरी पर फोकस करते हैं हम। थ्योरी में क्या कह रहा है बच्चे? To determine the equilibrium point, to determine the equilibrium point, consumer compares the price of the given commodity with its utility. Being a rational consumer, he will be at equilibrium when utility is equals to the price paid for the commodity. Clear है बच्चे? तो वही जो हमने अभी शेड्यूल में पढ़ा है उसी को ही एक थ्योरी में हम अब इसको एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो क्या कह रहा है कि एक कंज्यूमर के इक्विलिब्रियम के लिए ये जरूरी हो जाता है सिंगल कमोडिटी में कि वो कंपेयर करे कमोडिटी की प्राइस और उस कमोडिटी से मिलने वाले सेटिस्फेक्शन लेवल को। और as a being a rational consumer, एक समझदार एक रैशनल कंज्यूमर होने के नाते ही will be at equilibrium when utility is equals to the price paid for the commodity. मतलब कि उससे जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है और जो आप उसके प्राइस पे कर रहे हैं, जब दोनों इक्वल हो जाता है तब कंज्यूमर किसमें आएगा? तब बेटा कंज्यूमर आपका किस चीज पे आ जाएगा? कंज्यूमर आपका इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। क्लियर है? हाँ जी बच्चों, अब थ्योरी में आगे फर्स्ट कंडीशन आपको दिया हुआ है कि M U X greater than P X। इसका मतलब यह है आपको कि कमोडिटी से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल और जो उस कमोडिटी के लिए आप प्राइस पे कर रहे हैं उससे ग्रेटर है। मतलब आप जितनी पेमेंट कर रहे हैं, जो प्राइस आप पे कर रहे हैं उससे ज्यादा आपको सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है आपके प्राइस से ज्यादा। तो इस सिचुएशन में फॉर एग्जांपल आपने पेमेंट ये करा और सेटिस्फेक्शन लेवल आपको ये मिला, तो ये सिचुएशन है आपका M U X is, M U X is greater than price P X। तो बच्चे आपके पास पे M U X is greater than P X, तो इस केस में आप बेनिफिट के कंडीशंस में हैं। तो आप यहां पर क्या करेंगे, कंजम्पशन को कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि अगर आप नेक्स्ट यूनिट का भी कंजम्पशन कर लेते हैं तो आपका law of diminishing marginal utility operation applicable होने की वजह से सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम जरूर होगा बट प्राइस से ऊपर रहेगा, वो आपके लिए बेनिफिशियल सिचुएशन है। इसलिए आप इस सिचुएशन में होंगे तो क्या आप इक्विलिब्रियम में होंगे? नहीं होंगे। क्लियर है ना? आप यहां पर अपना कंजम्पशन कंटिन्यू करेंगे। तो ये आपका बच्चे कंडीशन फर्स्ट। तो इस सिचुएशन में क्या करेंगे, कंजम्पशन कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि इक्विलिब्रियम में आने के लिए क्या कंडीशन होती है, इक्विलिब्रियम में तब आप आएँगे जबकि आपका M U X equals to P X, और इस सिचुएशन में प्राइस में तो कोई चेंजेस आता ही नहीं, प्राइस तो कांस्टेंट है, तो प्राइस तो भूल जाएँ, ये आपका ज्यादा है क्या, सेटिस्फेक्शन लेवल। और इक्विलिब्रियम में आने के लिए दोनों का इक्वल होना जरूरी है। तो सेटिस्फेक्शन लेवल यहां पर प्रॉब्लम क्या है, आपको जो प्रॉब्लम नहीं कहेंगे इसको, इसको हम कहेंगे कि यहां पर मेरा प्राइस से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, जबकि इक्विलिब्रियम में आने के लिए प्राइस और मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो क्या करेंगे सिचुएशन में, इसको इक्वल, प्राइस को तो चेंज कर ही नहीं सकते, सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंजेस ला सकते हैं। तो दोनों को इक्वल करने के लिए यहां सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा है ना, इक्वल करने के लिए इसको कम करना पड़ेगा। और कम कैसे होगा, कॉन्टिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाएँगे, तो because of law of diminishing marginal utility आपका नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम होता चला जाएगा और ये एक टाइम पर प्राइस के इक्वल हो जाएगा और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन में आ जाएगा। तो इस सिचुएशन को आप अच्छे से समझ गए हैं कि जब भी किसी कमोडिटी से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल और जो उसको आप प्राइस पे कर रहे हो उससे ग्रेटर हो जाता है तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में नहीं होता है, क्योंकि उसके लिए बेनिफिशियल सिचुएशन है, वो आगे कंटिन्यू कंजम्पशन करेगा। तो इक्विलिब्रियम में आने के लिए क्या करना पड़ेगा, इक्विलिब्रियम की कंडीशन है M U X equals to P X. तो यहां पर प्राइस में तो चेंज आप कर नहीं सकते, तो आपके पास में margin utility of X, satisfaction level of X है। ये क्या है, ये ज्यादा है प्राइस, और इक्वल करने के लिए इसको कम करना पड़ेगा। कम कैसे होगा, कंटिन्यूअसली कंजम्पशन से law of diminishing marginal utility applicable होता है और फिर ये धीरे धीरे कम होते होते इसके इक्वल हो जाएगा और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के स्टेज पर पहुंच जाएगा। तो कं-, तो कंज्यूमर को क्या करना चाहिए इक्विलिब्रियम पे जाने के लिए, कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करना चाहिए। पॉइंट सेकंड क्या कह रहा है, if M U X less than price of X, मतलब जो मैं पे कर रहा हूं, जितना मैंने पे करा है उससे कम मुझे मजा आ रहा है, मनी फॉर द वैल्यू नहीं है। इस सिचुएशन में कंज्यूमर कभी नहीं रहना चाहेगा इस लॉस में के केस में कि जो उसने पेमेंट करा है एटलीस्ट उतने का भी आपको कुछ मिल नहीं पाया, उसको नुकसान होगा। तो कंज्यूमर कभी भी इस केस में नहीं रहेगा, क्योंकि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में तब आता है जब M U X equals to P X. Price तो चेंज आप कर नहीं सकते, ये चीजें क्लियर है आपको, क्लियर है ना? जरा इसको पहले पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है, the consumer is not at equilibrium.
And he goes on buying because benefit is greater than cost. वो क्या करेगा, वो उसको खरीदना शुरू करेगा। As he buys more, MU falls because of operation of the law of diminishing marginal utility. जैसे जैसे वो खरीदेगा वैसे वैसे MUX fall होगा क्योंकि law of diminishing marginal utility की वजह से। When MU becomes equal to the price, consumer gets maximum benefits. और वो कहां आ जाएगा, इक्विलिब्रियम के स्टेज पे आ जाएगा। पॉइंट नंबर टू क्या है, if MU, if MU X less than price of X, मतलब कि जो हम पे कर रहे हैं उससे भी कम हमें सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, हमारी पेमेंट के बराबर भी हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं है, मनी फॉर द वैल्यू नहीं है, तो ये सिचुएशन तो कंज्यूमर के लिए लॉस की सिचुएशन हो गई। तो कंज्यूमर यहां पर कैसे इक्विलिब्रियम में आ जाएगा? तो देखें यहां पर प्राइस में तो आप कोई चेंजेस कर नहीं सकते क्योंकि ये कांस्टेंट होता है। अब ये आपका कम है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको लेस कंजम्पशन करना चाहिए क्योंकि आपका सेटिस्फेक्शन लेवल प्राइस से भी लो जा चुका है, तो आपको इतना कंजम्पशन नहीं कर लेना चाहिए था जिससे कि law of diminishing marginal utility होने की वजह से आप प्राइस से भी नीचे चले जाएं। आपको लेस कंजम्पशन करना चाहिए, लेस कंजम्पशन करने से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल हाई बना रहता जो कि प्राइस से इक्वल हो जाता और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाता। क्योंकि आप देखिए इक्विलिब्रियम में आने के लिए MUX equals to PX होना चाहिए और सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम है यहाँ पर प्राइस से, प्राइस को तो चेंज कर नहीं सकते, तो सेटिस्फेक्शन लेवल को बढ़ाना होगा और सेटिस्फेक्शन लेवल कब बढ़ेगा, जब आप लेस कंजम्पशन करेंगे, सेटिस्फेक्शन लेवल आपका हाई रहता है। तो इस सिचुएशन में आप लेस कंजम्पशन करेंगे। आइए थ्योरी पढ़ लेते हैं। Then also consumer is not at equilibrium as he will have to reduce consumption of commodity X to raise his total satisfaction till MU becomes equals to the price. Consumer को यहां पर अपने कंजम्पशन को कम करना पड़ेगा जिससे कि वो प्राइस के इक्वल आ जाए और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के स्टेज पर आ जाए। क्लियर है बच्चे? तो इक्विलिब्रियम पे आने के लिए क्या कंपलसरी कंडीशन हो गई, ये भी एप्लीकेबल नहीं है और ये भी आपका एप्लीकेबल नहीं है। क्लियर है? तो आपके पास में इस सिचुएशन को जरा देख लीजिए, इसको स्टार सिचुएशन में कह रहा हूं। इस सिचुएशन में क्या है, MUX equals to PX हो गया तो कंज्यूमर आगे कंजम्पशन कंटिन्यू करेगा नहीं क्योंकि आगे चल करके वो सेम प्राइस पे करेगा, but because of law of diminishing marginal utility ये क्या हो जाएगा, सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो जाएगा, तो जो पे कर रहा है उससे कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, तो कंज्यूमर यहां पर, कंज्यूमर यहां पर सेटिस्फेक्शन इक्विलिब्रियम के स्टेज पर नहीं आ पाएगा। तो ये अगर यहां पर रहेगा तो बेनिफिट की सिचुएशन है, तो आगे कंजम्पशन जरूर करना चाहेगा। यहां पर रहेगा तो उसके लिए लॉस है तो कम कंजम्पशन करना चाहेगा। तो स्टेबिलिटी कहां आएगी उसके लिए, उसके लिए स्टेबिलिटी आएगी जब MUX equals to क्या हो जाए, PX हो जाए। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की ये एक कंडीशन है कि किसी कम्युनिटी से मिलने वाला satisfaction level in money, in, in the form of money और जो आप उसके लिए पे कर रहे हैं प्राइस, दोनों के दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए।